सालों पहले एक घंटा घर में टिंकू चिडिया अपने माता पिता और पांच भाईयों के साथ रहती थी टिंकू चिडिया छोटी सी थी, उसके पंक मुलायम थे उसकी मा ने उसे घंटा घर की ताल पर चहकना सिखाया था घंटा घर के पास ही एक घर था, जिसमें पक्षियों से प्यार करने वाली एक महिला रहती थी वे टिंकू चिडिया और उसके परिवार के लिए रोज रोटी का टुगड़ा डालती थी एक दिन वे बिमार पर गई और उसकी मौत हो गई टिंकुचिडिया और उसका पूरा परिवार उस औरत के खाने पर निर्भत था अब उनके पास खाने के लिए कुछ नहीं था और नाहीं वो अपने लिए खान जुटाने के लिए कुछ करते है एक दिन भूख से बेहाल होने पर टिंकू चिडिया के पिता ने कीडों का शिकर करने का फैसला किया काफी मेनत करने के बाद उन्हें तीन कीडे मिले जो परिवार के लिए काफी नहीं था वे आट लोग थे इसलिए उन्होंने टिंकू और उसके दो छोटे भाईयों को खिलाने के लिए कीडे साइड में रग दिये इधर खाने की तलाश में भटक रही टिंकू उसके भाई और उसकी मा ने एक घर की खिड़की में चोच मारी ताकि कुछ मिल जाए लेकिन कुछ नहीं मिला उल्टा घर के मालिक ने उन पर राक फेक दी जिससे तीनों पुरे रंग के हो गय थे उधर काफी तलाश करने के बाद टिंकू के पिता को एक ऐसी जगह मिली जहाँ काफी संख्या में कीरे थे उनकी कई दिनों के खाने का इंतिजाम हो चुका था वे जब खुशी खुशी घर पहुचा तो वहाँ कोई नहीं मिला वे परेशान हो गया तभी टिंकू चीरिया उसका भाई और मा वापस लोटे तो पिता उन्हें पैचान नहीं पाए और गुसे में उन्होंने सब को भगा दिया टिंकू ने पिता को समझाने की काफी कोशिश की उसने बार बार बताया कि किसी ने उनके उपर रंग फेका है लेकिन टिंकू के हाथ असफलता ही लगी उसकी माँ और भाई भी निराश हो गए लेकिन टिंको ने हार नहीं मानी वे उन्हें लेकर तालाब के पास गए और नहला कर सब की राख हटा दी तीनों अब अपने पुराने रूप में आ गए अब टिंको के पिता ने भी उन्हें पैचान दिया और माफी मांगी अब सब मिलकर खुशी-खुशी एक साथ रहने लगे उनके पास खाने की भी कमी नहीं थी तो इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है दोस्तों कभी भी किसी पर पूरी तरह निर्बण नहीं रहना चाहिए इनसान को खुद मैनत करके अपनी जरूरत की चीजों को जुटाना चाहिए